और आज आपको बता दें कि संसद भवन पर हमले की 19वीं बरसी है। 2001 में संसद पर 13 दिसंबर के दिन हमला हुआ था। हमारे जाबाजों को, शहीदों को याद करते हुए, उनको पुष्प अर्पित करते हुए, श्रद्धांजलि देते हुए प्रधानमंत्री narendra modi संसद परिसर में बाकायदा उनकी वीर गाथाएं लिखी गई है, जिन्होंने संसद पर हमले के दौरान आतंकियों को मुंहतोड़ जवाब दिया और शहादत के साथ-साथ देश की प्रतिष्ठा को बचाया था।
अब सभी गणमान्य जन अमर शहीदों के सम्मान में पुष्पांजलि अर्पित करेंगे।
तो राज्यसभा स्पीकर और उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू पुष्प अर्पित करते हुए, सभी को नमन करते हुए, उसके बाद लोकसभा speaker Om Birla पुष्प अर्पित करते हुए, सभी को नमन करते हुए। तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं संसद भवन की। 2001 में आज ही के दिन छह आतंकियों ने हमला किया था, संसद को रक्त रंजित करने की कोशिश की थी, लेकिन हमारे जाबाजों ने न सिर्फ उनको मार गिराया बल्कि प्रतिष्ठा को आंच तक नहीं आने दी। प्रधानमंत्री narendra modi पुष्प अर्पित करते हुए, शहीदों को नमन करते हुए और उसके पी-, उनके पीछे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। आज का दिन संसद के लिहाज से बड़ा दिन है, क्योंकि देश के लोकतंत्र को बचाने और कानून बनाने की जिन पर जिम्मेदारी है, उन पर हमले की साजिश रची गई थी। छह आतंकियों ने हमला करने की कोशिश की थी। उस दौरान हमारे वीर जाबाजों ने शहादत देकर संसद की गरिमा को बचाया था। उन्हीं शहीदों को हर कोई नमन करता हुआ, याद करता हुआ, पुष्प अर्पित करता हुआ, सभी की फोटो, उनके नाम संसद भवन की दीवारों पर आज भी अंकित हैं। एक अमिट कथा, एक अमिट शौर्य की कहानी जो संसद गवाही देती है। और ये देखिए, तमाम नेता पहुंचे हैं शहीदों को याद करने के लिए। और प्रधानमंत्री narendra modi ने आज ट्वीट भी किया और उन्होंने कहा था कि भारत इस कायरतापूर्ण हरकत को कभी नहीं भूलेगा, वो हमेशा याद रखेगा, क्योंकि आतंकियों के जरिए पाकिस्तान ने जो हमला संसद पर करवाया था वो एक ऐसी टीज जिसको भारत कभी नहीं भूलेगा और पाकिस्तान हमेशा इसका खामियाजा भुगतेगा।
गृहमंत्री Amit Shah भी पहुंचे हैं, उन्होंने भी पुष्प अर्पित किए हैं, शहीदों को याद किया है। तो ये सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं लोकसभा से। 19वीं बरसी के मौके पर सभी पहुंचे हैं शहीदों को याद करने के लिए, उनके शौर्य को याद करने के लिए, उनके बलिदान को याद करने के लिए। हर कोई उनको नमन करता हुआ नजर आया, पुष्प अर्पित कर उनके शौर्य को याद करता नजर आया। प्रधानमंत्री narendra modi, गृह मंत्री Amit Shah, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, राज्यसभा अध्यक्ष और उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू, लोकसभा speaker Om Birla सभी मौजूद हैं। सभी ने नमन किया है, याद किया है। आपको याद होगा 13 दिसंबर 2001 को 6 आतंकियों ने संसद पर हमला किया था, संसद की गरिमा को तार-तार करने की कोशिश की थी, लेकिन उनके मंसूबों को कामयाब नहीं होने दिया गया। भारतीय जवानों ने, जाबाजों ने मुंह तोड़ जवाब दिया और सभी को मार गिराया। न सिर्फ संसद की गरिमा को बचाया गया, बल्कि सर्वोच्च बलिदान देकर ये जता भी दिया गया कि अगर आप आंखें उठाने की कोशिश करेंगे तो शहीद हो जाएंगे, लेकिन आंखों को नोच दिया जाएगा। यह उन जवानों की तस्वीरें, उन जाबाजों की तस्वीरें जिन्होंने शहादत दी। गुलाम नबी आजाद पहुंचे हैं, राजीव शुक्ला पहुंचे हैं, क्योंकि जिन्होंने शहादत दी वो किसी पार्टी से नहीं, वो देश के गौरव हैं और उस गौरव को याद करने के लिए हर कोई पहुंचा है, हर कोई उनको नमन करने पहुंचा है। और अब प्रधानमंत्री narendra modi रवानगी लेते हुए।